Hello friends, welcome back to Talat menu kitchen. और आज तलत के किचन में बन रहे हैं chicken leg. काफ़ी डिलीशियस और यम्मी बनते हैं ये chicken leg. तो ये देखिए, मैंने लेग लिए हैं, मैंने पाँच पीस लिए हुए हैं और मैंने ये आगे से जो साइड है इसकी, इसको काट दिया है। तो ये ज़रूरी है, वरना आपके लेग जो हैं वो अकड़ के कर्रे हो जाएंगे। और मैं इसमें डाल दूँगी दो चम्मच दही और एक चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट और दो मैंने कट करके बीच से हरी मिर्च डाल दी हैं। और टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं इसमें नमक डाल दूँगी, आपको जैसा भी पसंद हो आप वैसा डालिए। और मैं आधा इसमें नींबू निचोड़ दूँगी। और मैंने इसमें ज़ीरा और काली मिर्च का पाउडर आधा चम्मच डाला हुआ है। और मैं डाल दूँगी डेढ़ चम्मच इसमें कोरिएंडर पाउडर यानी कि धनिया पाउडर। और एक छोटा चम्मच मैंने इसमें डाला है chilli powder, red chilli powder. आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। और एक छोटा चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला डाला है। और दो चम्मच छोटे मैंने इसमें ऑयल डाला है। और आधा चम्मच मैं इसमें डाल दूँगी देसी घी। इससे इसका टेस्ट बहुत ही हटके होता है और काफ़ी डिलीशियस बनता है। और मैं इसको मिक्स कर दूँगी। तो जितना भी मसाला, नमक, मिर्च और सारी चीज़ें हैं इसमें अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएं। और मैं डाल दूँगी इसमें थोड़ी सी हल्दी, छोटा आधा चम्मच मैंने लेट कर दिया था, आप मसालों के साथ ही डाल दीजिए। और मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। और मैं इसको मैरिनेट होने के लिए रख दूँगी चार घंटे के लिए। अगर आपके पास टाइम थोड़ा कम हो तो आप दो घंटे के लिए रख दें और उससे भी कम हो तो एक घंटा तो ज़रूर रखें। और मैंने एक कढ़ाई में ऑयल डाला है और उसमें डाल दिए हैं कुछ खड़े मसाले, इलायची है, ज़ीरा है, दालचीनी है। और एक मीडियम साइज़ का प्याज जो था मैंने कट कर लिया था, तो मैंने छोटा बारीक थोड़ा सा कट किया हुआ है। आप चाहें तो प्याज पीस कर भी डाल सकते हैं। और मैं इस प्याज को गोल्डन ब्राउन कर लूँगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इसको लाइक करिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन पहले ही मिल सके। तो ये देखिए चार घंटे हो गए हैं, ये अच्छे से मैरिनेट हो गया है और प्याज भी गोल्डन ब्राउन हो गया है। और मैं डाल दूँगी इसमें लेग।
तो ये सारे लेग पीस मैं इसमें डाल दूँगी और इसमें सारा मसाला, नमक वगैरह पहले से ही एब्जॉर्ब है और इसी तेल में मैं इसको रोस्ट कर लूँगी। तो देखिए खुशबू भी बहुत अच्छी है और टेस्ट भी इसका लाजवाब होगा। तो मैं इसी में हल्की आंच करके इसको रोस्ट कर लूँगी। ये अच्छे से रोस्ट हो गए हैं और मैं इसमें डाल दूँगी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अगर आपके पास हो तो डालिए, अगर नहीं है तो स्किप कर दीजिए। वैसे भी इसका कलर बहुत अच्छा आएगा और टेस्ट तो बहुत ही अच्छा होगा। तो मैं इसमें डाल दूँगी एक छोटी कटोरी पानी। आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, इसकी ग्रेवी ज़्यादा कर सकते हैं और चाहें तो भुना ही उतार सकते हैं। लेकिन मैंने थोड़ी सी इसमें ग्रेवी रखी है, लसलसापन रखा है, ज़्यादा नहीं रखा है। तो ये देखिए अच्छे से बन गए हैं और इस पर मैं डाल दूँगी हरा धनिया। और तो काफ़ी टेस्टी और यम्मी बनते हैं ये लेग पीस। एक बार इसको ज़रूर बनाइए। ये लेग पीस सबको पसंद आएंगे और काफ़ी डिलीशियस और यम्मी बनते हैं। एक बार ज़रूर बनाइए। Thank you for watching.